पिछले वित्त वर्ष की आखिरी तिमाही में सकल घरेलू उत्पाद में 6.1 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है। सांख्यिकी मंत्रालय के पहले अस्थायी अनुमान में वित्त वर्ष 2022-23 के सकल घरेलू उत्पाद में 7.2 प्रतिशत की वृद्धि रही। यह अनुमान 20 आधार अंक ज्यादा है। सकल घरेलू उत्पाद की चौथी तिमाही में 6.1 प्रतिशत की वृद्धि पूर्व अनुमानित 5.1 प्रतिशत से काफी ज्यादा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2022-23 के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में वृद्धि पर संतोष व्यक्त किया है। श्री मोदी ने एक ट्वीट में कहा कि 2022-23 के सकल घरेलू उत्पाद में बढ़ोतरी के आंकड़े वैश्विक चुनौतियों के बीच भारतीय अर्थव्यवस्था के लचीलेपन को दर्शाते हैं। उन्होंने कहा कि समग्र आशावाद और व्यापक अर्थव्यवस्था के मजबूत संकेतकों का ये दमदार प्रदर्शन हमारी अर्थव्यवस्था के भविष्य की बेहतर उच्च संभावना और देश के लोगों की दृढ़ता का उदाहरण है।